हेलो एवरीवन, Jacha Bacha Medihelp में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं Premature Birth के बारे में, जिसको Preterm Birth भी कहते हैं, जिसका मतलब होता है बेबी का समय से पहले जन्म होना। फ्रेंड्स, Premature Birth के बारे में जानना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि स्टडी में ये पाया गया है कि और देशों की तुलना में इंडिया में Premature Birth का रेशियो ज़्यादा है। इंडिया में हर दस प्रेगनेंसी में से एक प्रेगनेंसी की Premature Birth होता है। तो इसलिए हम सबको मिलकर Premature Birth के बारे में जागरूक रहने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अगर हम समय रहते इसके बारे में जान लेते हैं तो हम समय से पहले इसका ट्रीटमेंट करके Premature Birth को रोक सकते हैं। ऐसे बहुत सारे मेडिसिन हैं, बहुत सारे ट्रीटमेंट हैं जिससे इसको रोका जा सकता है। माँ के गर्भ में बेबी का एक दिन एनआईसीयू के तीन दिन के बराबर होता है। तो आप इससे ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बेबी का माँ के गर्भ में एक एक घंटा कितना इम्पोर्टेंट होता है। तो इसलिए डॉक्टर ये चाहते हैं कि बेबी को जितना हो सके उतना माँ के गर्भ में रोक के रखा जाए। अगर फिर भी पॉसिबल नहीं हो पाता है तो Premature Birth एक ऐसी जगह करवाया जाए जहाँ पे एनआईसीयू अवेलेबल हो, नियोनेटल इंटेंसिव केयर जिसको कहते हैं वो अवेलेबल हो, स्पेशल नर्सरी केयर अवेलेबल हो, ऑक्सीजन अवेलेबल हो, वेंटिलेटर अवेलेबल हो, ताकि बेबी को प्रॉपर ट्रीटमेंट किया जा सके। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि Premature Birth होने का क्या कारण होता है, Premature Birth के क्या Symptoms होते हैं, इसकी क्या पहचान होती है और Premature Birth होने से बेबी और मदर को क्या कॉम्प्लिकेशन आती हैं, क्या-क्या समस्याएँ आती हैं, Premature Birth होने में बेबी को क्या ट्रीटमेंट किया जाता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको Premature Birth के बारे में पूरी जानकारी मिल सके। और अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगेगा तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि उनको भी Premature Birth के बारे में जानकारी मिल सके। तो सबसे पहले तो आप सब ये जान लीजिए कि नॉर्मल प्रेगनेंसी का जो समय होता है वो 14 वीक का होता है, 40 सप्ताह का होता है। और अगर बेबी का बर्थ 37 वीक से पहले हो जाता है तो उसको कहते हैं Premature Birth या Preterm Birth. जब बेबी का बर्थ समय से पहले हो जाता है, उसका Premature Birth होता है, तो मदर और बेबी दोनों में कई सारे कॉम्प्लिकेशन आते हैं, कई सारी समस्याएँ आती हैं। तो बेबी में जो पहली समस्या आती है वो होती है बेबी को ब्रीदिंग प्रॉब्लम होती है। Premature Birth होने से बेबी का जो लंग्स होता है वो प्रॉपर मैच्योर नहीं होता है, जिससे उसको ब्रीदिंग प्रॉब्लम होती है, उसको सांस लेने में दिक्कत होती है। तो जब बेबी का Premature Birth होता है और लंग्स पूरी तरीके से मैच्योर नहीं होता है तो उस कंडीशन में बेबी को स्टेरॉइड्स के इंजेक्शन दिए जाते हैं ताकि बेबी का जो लंग्स है वो जल्दी से जल्दी मैच्योर हो सके और बेबी को सांस लेने में दिक्कत ना हो। तो ये पहली समस्या बेबी को होती है। बेबी का जन्म समय से पहले होने पर, प्री मैच्योर बेबी होने पर बेबी के ब्रेन में भी प्रॉब्लम आती है। बेबी के ब्रेन में ब्लीडिंग होने का रिस्क रहता है, जिसको कहते हैं इंट्रावेंट्रिकुलर हेमरेज। कुछ हेमरेज कुछ समय के बाद ठीक हो जाते हैं, लेकिन कुछ बेबीज़ के ब्रेन में ज़्यादा ब्लीडिंग हो जाती है, जिससे परमानेंट ब्रेन में इंजरी रहती है। Premature Birth होने से बेबी को हार्ट प्रॉब्लम भी आती है, जिससे बेबी को लो ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम रहती है, जिसको कहते हैं हाइपोटेंशन। तो लो ब्लड प्रेशर में बेबी को इंट्रावेनस फ्लूइड चढ़ाना पड़ता है और कभी-कभी बेबी को ब्लड भी चढ़ाना पड़ सकता है। बेबी का जन्म समय से पहले होने पर उसको गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल प्रॉब्लम आती है, उसका डाइजेस्टिव सिस्टम प्रॉपर मैच्योर नहीं होता है और बेबी जब फीड करता है तो उसको नेक्रोटाइजिंग एंटेरोकोलाइटिस की प्रॉब्लम आती है। प्रीमैच्योर बेबीज़ में ब्लड प्रॉब्लम्स आती हैं, जैसे कि एनीमिया की प्रॉब्लम आती है, जॉन्डिस की प्रॉब्लम आती है। बेबीज़ के ब्लड में जब रेड ब्लड सेल्स की मात्रा कम हो जाती है तब एनीमिया की प्रॉब्लम आती है और जब बेबीज़ के ब्लड में बिलीरुबिन की मात्रा अधिक हो जाती है तो जॉन्डिस की प्रॉब्लम आती है, जिसको कहते हैं पीलिया। इसमें बेबीज़ के आँखों का और स्किन का कलर पीला हो जाता है। इसके अलावा बेबी को मेटाबॉलिज्म प्रॉब्लम्स आती हैं। Premature Birth होने से बेबीज़ का इम्यून सिस्टम वीक होता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता कमज़ोर होती है, जिससे उनको किसी भी तरह का इन्फेक्शन होने का रिस्क ज़्यादा रहता है। इसके अलावा Premature Birth होने से बेबीज़ का बर्थ वेट जो होता है वो कम होता है, जिससे बेबी का जो साइज होता है वो नॉर्मल बेबीज़ की तुलना में वो कम होता है, जिससे बेबी को फीड कराने में या हैंडल करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। इसके अलावा Premature Birth होने से मदर को पोस्टपार्टम डिप्रेशन होने का रिस्क रहता है। तो ये तो बहुत ही ऑब्वियस सी बात है कि जब Premature Birth होगा तो मदर को कई सारे टेंशन होगी, अपने बेबी को लेकर टेंशन होगा, अपने बॉडी को लेकर, अपने हेल्थ को लेकर कई सारी टेंशन रहती हैं। तो ऑब्वियस सी बात है कि पोस्टपार्टम डिप्रेशन होने का रिस्क मदर को ज़्यादा होता है। तो Premature Birth होने से मदर और बेबी में ये सारी समस्याएँ आती हैं, तो इसलिए इसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है ताकि हम समय रहते इसका ट्रीटमेंट करके इसको रोक सकें या फिर Premature Birth हम एक ऐसी जगह करवाएं जहाँ पे एन आई सी you available हो, स्पेशल नर्सरी केयर जहाँ पे हो, ऑक्सीजन जहाँ पे हो, वेंटिलेटर जहाँ पे अवेलेबल हो, ये सारी चीज़ें जहाँ पे अवेलेबल हो ताकि बेबी को प्रॉपर ट्रीटमेंट मिल सके, वहाँ पे हमको प्री मैच्योर बर्थ कराना चाहिए। अब अगर बात करें प्री मैच्योर बर्थ होने के कारण की, तो ऐसे बहुत सारे कंडीशन होते हैं जिसमें प्री मैच्योर बर्थ होने के ज़्यादा रिस्क रहते हैं और कई सारे कारण एट the end पता चलते हैं। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि वो कौन-कौन से कंडीशन होते हैं जिसमें प्री मैच्योर बर्थ होने के ज़्यादा रिस्क रहते हैं। तो सबसे पहला जो कंडीशन होता है कि अगर यूट्रस में मल्टीपल प्रेगनेंसी है, मान लीजिए किसी की ट्विंस प्रेगनेंसी है या फिर ट्रिपलेट्स प्रेगनेंसी है, तो उस कंडीशन में प्री मैच्योर बर्थ होने के ज़्यादा रिस्क रहते हैं। कई महिलाएं ऐसी होती हैं जिनकी हाई रिस्क प्रेगनेंसी होती है, जैसे कि उनको हाई बीपी की प्रॉब्लम रहती है, डायबिटीज़ की प्रॉब्लम रहती है, तो ये हाई रिस्क प्रेगनेंसी होती है, तो इसमें भी प्री मैच्योर बर्थ होने का ज़्यादा रिस्क रहता है। जो महिलाएं अंडर वेट होती हैं, जिनका वेट नॉर्मल से कम होता है, या फिर जो महिलाएं ओवर वेट होती हैं, जिनका बॉडी वेट नॉर्मल वेट से ज़्यादा होता है, तो इस कंडीशन में भी प्री मैच्योर बर्थ होने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। जो महिलाएं इन विट्रो फर्टिलाइजेशन के द्वारा प्रेग्नेंट होती हैं, जिसको कहते हैं आईवीएफ। आईवीएफ का मतलब होता है इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। तो आईवीएफ के द्वारा जो महिलाएं प्रेग्नेंट होती हैं उनमें प्री मैच्योर बर्थ होने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। इसके अलावा किसी तरह का इन्फेक्शन जब होता है तो इन्फेक्शन के कारण भी प्रीमेच्योर बर्थ होता है। अगर यूट्रस में कोई प्रॉब्लम रहता है, सर्विक्स में कोई प्रॉब्लम रहता है, यूट्रस की जो ओपनिंग होती है उसको कहते हैं सर्विक्स, तो वहाँ पे कोई प्रॉब्लम रहता है, प्लेसेंटा में कोई प्रॉब्लम रहता है, तो इन सारे कंडीशन में भी प्री मैच्योर बर्थ होने का रिस्क रहता है। इसके अलावा प्रेगनेंसी के दौरान जो महिलाएं बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेती हैं उनको भी प्री मैच्योर बर्थ होने का खतरा रहता है। तो ये सारे कारण होते हैं जिसमें प्री मैच्योर बर्थ होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, रिस्क ज़्यादा होता है। प्री मैच्योर बर्थ को रोकने के लिए प्री मैच्योर के Symptoms को जानना ज़रूरी है, ताकि आप समय रहते इसको Symptoms को जान पाएँ, इसकी पहचान कर पाएँ कि आपको प्री मैच्योर बर्थ के Symptoms आ रहे हैं, ताकि आप समय रहते हॉस्पिटल जाएं, डॉक्टर के पास जाएं। अगर डॉक्टर आपको ट्रीटमेंट के द्वारा प्री मैच्योर को रोक सकते हैं तो आपको ट्रीटमेंट करेंगे या फिर आपको एडवाइस करेंगे कि अगर पॉसिबल नहीं हो पाता है तो आपको प्री मैच्योर बर्थ एक ऐसे हॉस्पिटल में करना चाहिए जहाँ पे सारी फैसिलिटी अवेलेबल होंगी, जो कि मैंने अभी वीडियो के स्टार्टिंग में बताया है कि वहाँ पे एनआईसीयू अवेलेबल होगा, स्पेशल नर्सरी केयर अवेलेबल हो, ऑक्सीजन, जो भी ट्रीटमेंट के लिए ज़रूरी चीज़ें होती हैं वो सारी फैसिलिटी बेबी के लिए अवेलेबल हो। तो Premature Birth के जो Symptoms होते हैं वो नॉर्मल Delivery में जो Symptoms आते हैं तो दोनों Symptoms सेम टू सेम होते हैं। सबसे पहले जो सिम्टम ये होता है कि आपके बैक पेन स्टार्ट होता है, बैक पेन से आपके पेट में क्रैम्प हल्का हल्का स्टार्ट होगा, फिर वो क्रैम्प बढ़ने लगेगा, फिर 10 मिनट पे आएगा, फिर 5 मिनट पे आएगा, तो ऐसे रुक रुक के आपको पेन स्टार्ट होगा। पेन के साथ आपको वजाइना से वाटरी डिस्चार्ज होने लगेगा, वाटरी डिस्चार्ज के साथ ब्लड आने लगेगा, पेल्विक एरिया में प्रेशर बढ़ जाएगा, नाउजिया वोमिटिंग फील होने लगेगा, उल्टी और मतली जैसा होने लगेगा, डायरिया होने लगेगा। तो ये सारे Premature Birth के Symptoms होते हैं जो नॉर्मल Delivery के समय Symptoms आते हैं, तो Premature Birth में भी वही Symptoms आते हैं। तो अगर प्रेगनेंसी के दौरान 37 वीक से पहले अगर आपको इस तरीके का सिम्टम आता है तो आपको बिल्कुल भी देरी नहीं करनी चाहिए, ये Premature Birth के Symptoms होते हैं। तो इस कंडीशन में जैसा कि मैंने बताया कि आपको तुरंत हॉस्पिटल जाना चाहिए। तो फ्रेंड्स, I hope कि इस वीडियो से आपको Premature Birth के बारे में पूरी जानकारी मिल गई होगी। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी यूज़फुल लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि हम Premature Birth के बारे में हम सब मिलकर जागरूक हो सकें और इसको कम कर सकें। और इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। इसके अलावा अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड, अपनी हेल्थ से रिलेटेड, अपनी प्रेगनेंसी से रिलेटेड किसी भी तरह का सवाल हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। तो फ्रेंड्स, मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। Thank you.